प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉन्सन सी फिलिप के बाइबिल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबिल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
दूसरी बात, ब्रदर अनिल प्रार्थना कर रहे थे तब उन्होंने मेरी सेवकाई के लिए प्रार्थना की। मैंने अपनी सेवकाई के बारे में कुछ नहीं बताया। एक बात इस कारण मैं बताना चाहता हूं। एर्नाकुलम, मैं इस समय एर्नाकुलम नामक जगह पे हूं या जो कोची नाम से जाना जाता है। आज से लगभग छह साल पहले हम तीन लोगों ने मिलकर घर घर जाकर गॉस्पेल देना शुरू किया। इसको देखकर अन्य भाई लोग इतने उत्साहित हो गए कि मेरी मंडली के कई प्लस टू के विद्यार्थी फ्री टाइम में हमारे साथ आने लगे। ये देख के और सीनियर लोग भी आने लगे और जब ये विद्यार्थी ये लोग अपने कॉलेजेस में चले गए तब तक सीनियर्स कई लोग हो गए और हम लोग नौ लोग हफ्ते में कम से कम एक बार हाउस टू हाउस जाकर गॉस्पेल शेयर करते थे और यदि कोई सुनने को तैयार हो तो उसको सुसमाचार भी सुनाते थे। उनमें से दो या तीन लोग फॉलोअप के लिए दोबारा जाते थे हफ्ते में। और उसके अलावा यहाँ से लगभग 40 किलोमीटर दूर एक जगह है, गांव जैसा है, वहां पर भी इनमें से कई लोग सेवा करते थे। लेकिन कोविड के कारण आज स्थिति यह है कि किसी के घर के बाहर यदि चेहरा दिखा दो तो वह नाराज हो जाता है कि तुम कैसे यहाँ आए। जब से कोविड प्रतिबंध लगा है तब से हमारा काम रुका हुआ है। आज केरल की स्थिति यह है कि प्रतिदिन सारे इंडिया में जितने इन्फेक्शन होते हैं उतने इन्फेक्शन केरल में हो रहे हैं। मतलब निन्यानवे प्रतिशत एरिया में जो इन्फेक्शन हो रहा है उतना हमारे एक प्रतिशत के केरल में हो रहा है। प्रार्थना करें, क्योंकि अब लगभग 18-19 महीने इस तरह घर पे हाथ पे हाथ रख के बैठने के बाद मन मचलने लगा है।
वापस फील्ड में उतरने की बड़ी इच्छा है। प्रार्थना कीजिए कि प्रभु हमको जल्दी ही इसके लिए अवसर दें। पिछले हफ्ते मैं आखिर में आपको ये बात बता रहा था कि परमेश्वर के वचन की तुलना कई चीजों से की गई है, लेकिन उसको कंप्लीट करने से पहले क्लास समय खत्म हो गया था, क्लास समाप्त करना पड़ा। इस कारण हम आगे बढ़ेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आ, कल और परसों न्यूज में एक खबर आई थी जो मैं जरा आपके सामने पेश करना चाहता हूं। हम सब लोग जानते हैं कि अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, और हम ये लोग ये बात भी जानते हैं कि भारतीय सरकार मिलिट्री एयरक्राफ्ट की मदद से अफगानिस्तान से अधिक से अधिक भारतीय लोगों को लाने की कोशिश में सरकार लगी हुई है। विशेष खबर ये थी कि अफगानिस्तान के तीन गुरुद्वारों से वहां के ग्रंथी लोग जब भागकर इंडिया आए तो वे लोग अपने धर्म ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहब को भी लेते आए। उसके लिए विशेष प्रकार का सूटकेस है जिसमें रखा जाता है, और जिस तरह से हम बाइबल को अपने हिप पॉकेट में या शर्ट के पॉकेट में या बगल में यूं दबा देते हैं, वे लोग ऐसा नहीं करते। वे लोग गुरु ग्रंथ साहब को सिर्फ सर पर रखकर ले जाते हैं। और जब ये जो कारवां है हिंडन एयरबेस पर उतरा तो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स में से एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, एक सरदार, एयरपोर्ट पर पहुंचे और बाकायदा गुरु ग्रंथ साहब का एक सूटकेस उन्होंने लेकर, याद रखें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, बिना किसी लज्जा या शर्म के अपने सर पर उन्होंने रखा और रखकर उसको एयरपोर्ट से बाहर लाए। दैनिक भास्कर में इसका वीडियो मैंने देखा। आज मेरे फादर ने यह बात बताई कि बहुत वाइडली टीवी पर भी ये दिखाया गया था। मेरे कहने का ये मतलब ये नहीं है कि हम भी इसी तरह से बाइबल सिर्फ सूटकेस में रखें या सिर्फ सर पे रखें, लेकिन मेरे, मेरा एक अनुरोध है कि हमारे घरों में जिस तरह से पवित्र बाइबल का अपमान होता है उसको हम रोकें। पवित्र बाइबल परमेश्वर का वचन है, उसका अपमान ना होने दें। उससे संबंधित एक और बात बता के मैं आगे बढ़ना चाहता हूं। जैसा मैंने पिछले हफ्ते और बार-बार याद दिलाया था कि हम परमेश्वर के वचन के डॉक्ट्रीन्स या उपदेशों का जब अध्ययन करते हैं, तब इन उपदेशों से संबंधित व्यावहारिक जो पहलू है वो भी समझते जाना जरूरी है। मैं लगभग 12 साल की उम्र से, 12-13 साल की उम्र से प्रभु के वचन के प्रचार के लिए ट्रैवल करता आया हूँ। 12-13 साल की उम्र में फादर ने मुझे एक टीम के साथ भेज दिया था, एक पेटी देके, जाओ बेटा सीखो कि किस तरह से गॉस्पेल वर्क किया जाता है। तब से मैं यात्रा कर रहा हूँ। एक बार की बात है, इस तरह की यात्रा में एक घर के आँगन में देखा तो मनुष्य की विष्ठा, उसमें लपेटे हुए बाइबल के पेजेस पड़े हैं। मुझे बड़ा विचित्र लगा, लेकिन देख के दिल को ऐसा सदमा लगा, मैंने किसी से कुछ बोला नहीं। थोड़ी देर के बाद मैंने देखा कि वहाँ जिस घर में हम लोग टिके हुए थे, उस आंटी का बच्चा था 2 या 3 साल का। जब जब वो टट्टी कर देता था तो बाइबल के पन्ने फाड़कर उसमें इस, उस, उससे इसको साफ करके वो बाहर फेंकती थी। मैंने पूछा कि आंटी ये क्या कर रही हैं आप? मैं उस समय काफी छोटा था उम्र में। उन्होंने कहा कि बेटा ऐसा है, ये बाइबल पुरानी हो गई है, इसके पन्ने वगैरह फट गए हैं, ये किसी और काम का नहीं है, और इसलिए मैंने सोचा कि इसको फेंका क्यों जाए, कम से कम बच्चे की जो एक्सक्रीशन है उसको साफ करने के लिए ही यूज किया जाए। दुनिया में किसी भी धर्म में अपने धर्म ग्रंथ के प्रति ऐसा व्यवहार नहीं होता है, किसी भी धर्म में नहीं होता है। लेकिन हम लोग प्रभु के वचन के बारे में इतने लापरवाह हो गए हैं कि सबसे निकृष्ट कार्यों के लिए भी प्रभु के वचन के पन्नों को फाड़ कर उसका उपयोग कर रहे हैं। मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि बच्चों के जो पुराने टेक्स्ट बुक्स होंगे, बड़े बच्चे भी थे उनके, बच्चों के पुराने टेक्स्ट बुक्स आपके पास पड़े होंगे, आ, उसके पन्ने क्यों नहीं ले लेते? तो एकदम से उनका जवाब था कि नहीं नहीं, वो तो फिर से काम में आ जाएँगे। मतलब प्रभु के वचन को हम इतना निकृष्ट समझते हैं कि गंदे से गंदे काम के लिए यूज कर सकते हैं, लेकिन पाठ्य पुस्तक जो पुराना हो गया है वो भविष्य में कभी काम आएगा ये सोच के हम उसको सुरक्षित रखे हुए हैं। मेरे प्रिय भाई और बहनों, प्रभु के वचन के प्रति हम, हमारा आदर, मसीही जगत जिस तरह से आदर देता है उसमें एक बदलाव आना जरूरी है।
पिछले हफ्ते हमने देखा कि प्रभु के वचन की के लिए प्रभु के वचन में क्या-क्या शब्द यूज किए गए हैं। क्विकली मैं प्रभु के वचन की जो तुलना की गई है उसके बारे में बताना चाहता हूं। उसके भी पद हम पढ़ेंगे नहीं, मैं क्विकली पद बताता चला जाऊंगा, लेकिन इस बार थोड़ा सा स्लोली बोलूंगा जिससे कि आप उसको नोट कर सकें। प्रभु का वचन किसी भी चीज को पिघला देने वाली अग्नि से प्रभु के वचन की तुलना की गई है। यिर्मयाह की पुस्तक तेईसवें अध्याय के उनतीसवें पद में हम देखते हैं। यिर्मयाह तेईस का उनतीस, पिघालने के लिए जो अग्नि है उससे तुलना की गई है। और ये बात मैं आपको बताना चाहता हूं कि यदि आपको लगता है कि मसीही जगत में एक बदलाव आने की जरूरत है, तो उसके लिए जो मेन टूल परमेश्वर ने हमको दिया है वो प्रभु का वचन है। प्रभु का वचन जब हम क्रमबद्ध तरीके से चर्चेस में, कैंप्स में, कॉन्फ्रेंस में पढ़ाएंगे, सिखाएंगे, पत्रिकाओं में लिखेंगे, मैसेजेस यूट्यूब पर पोस्ट करेंगे, तब बदलाव आएगा और कठोर से कठोर व्यक्ति के दिल को भी पिघाल देगा। उसी तरह से यिर्मयाह की पुस्तक इसी पद में तेईस के उनतीस में यह भी कहा गया है कि पत्थर को, चट्टान को तोड़ने के लिए जिस तरह से हथौड़े का उपयोग होता है, वैसा ही प्रभु का वचन है जो इस बात को बताता है कि कठोर से कठोर व्यक्ति को तोड़ने के लिए मनुष्यों के शब्दों का उपयोग करने के बदले हम प्रभु के वचन का उपयोग करें। आज जो लोग प्रभु का वचन सुन रहे हैं, इनमें से सीनियर लोगों ने स्कोफील्ड रेफरेंस बाइबल का नाम जरूर सुना होगा। किसी जमाने में हिंदुस्तान में उपलब्ध या सारी दुनिया में उपलब्ध एकमात्र स्टडी बाइबल हुआ करता था। आज पचासों आ गए हैं, जिनमें से कई रद्दी की टोकरी में फेंकने लायक हैं, लेकिन हम में से कई लोग इस अंतर को नहीं जानते, इस कारण उस रद्दी को ऊंची चीज समझ के रखे हुए हैं। उसका रिजल्ट यह है कि हमारी Bible Study चौपट हो रही है। यदि आप स्टडी बाइबल की सहायता से Bible Study करते हैं तो मेरा अनुरोध है, सर्वोत्तम है Scofield reference Bible. Number two, Ryrie study Bible. Ryrie study Bible Hindi में उपलब्ध है। ऑपरेशन बर्नबास ने उसको प्रिंट करवाया था। मैं उसका चीफ एडिटर हूं। लगभग दस साल तक बीस भाई और बहनों ने मेहनत करके उसका अनुवाद हिंदी में किया था। तो इसलिए यदि आप Bible Study के बारे में सीरियस हैं, स्कोफील्ड और रायरी। अब आते हैं स्कोफील्ड के बारे में। सी आई स्कोफील्ड बहुत ही सक्सेसफुल एक वकील था या लॉयर था, किसी का आदर नहीं करता था, किसी से डरता नहीं था। सौ बार लोगों ने उसको प्रभु के पास लाने की कोशिश की, कोई कोई फर्क नहीं पड़ा, उसके दिल पर कोई असर नहीं पड़ा। एक रात जब वो पैदल जा रहा था तो अचानक पानी बरस गया और पानी से बचने के लिए ना तो उसके पास छाता था, ना आसपास कोई बिल्डिंग थी, बस एक चर्च था। चर्च ऐसी चीज है जिसमें जाने से वो हमेशा बच कर रहता था, लेकिन मजबूरी में वो चर्च में घुसना पड़ा। और जैसे ही वो चर्च में घुसा, पीछे की तरफ जाके खड़ा हुआ एक किसान जिसके कपड़े मैले कुचेले थे। ये मैं 1900 के आसपास के अठारह सौ पंचानवे से 1900 के बीच की बात कर रहा हूं मैं। एक किसान जो मैले कुचेले कपड़े पहने हुआ था, जाके उसने स्कोफील्ड को पकड़ लिया। स्कोफील्ड दीवार से लग गया तो उस आदमी ने दोनों हाथ स्कोफील्ड के दोनों तरफ लगा दिए जिससे कि स्कोफील्ड ना जा सके। उसके बाद प्रभु के वचन से उद्धार संबंधित, मनुष्य पापी है, मनुष्य को उद्धार की जरूरत है, इस संबंधित कई सारे पद स्कोफील्ड के सामने सुना दिए उसने। प्रभु का वचन कहता है कि प्रभु का वचन उस अग्नि के समान है जो पिघला देती है, उस हथौड़े के समान है जो तोड़ देती है। उस दिन इस व्यक्ति के, जो कि स्कोफील्ड के सामने कहीं नहीं लगता था, उस व्यक्ति ने प्रभु के पदों को जो, जो उद्धरणिया स्कोफील्ड के सामने रखी, स्कोफील्ड का कठोर दिल टूट गया, पिघल गया। उसने कहा कि बताओ तुम क्या कहना चाहते हो। उसने प्रभु का संदेश सुनाया। उस रात स्कोफील्ड ने प्रभु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण किया। तब जाकर उसके कुछ साल के बाद बाइबल अध्ययन करने के बाद उसने स्कोफील्ड रेफरेंस बाइबल की रचना की। आज भी मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, दुनिया में स्टडी बाइबल्स में स्कोफील्ड रेफरेंस बाइबल का जोड़ नहीं है। कैसे उस कठोर आदमी का दिल टूट गया, कैसे उस कठोर आदमी का दिल पिघल गया, कैसे वो प्रभु के पास आया, प्रभु के वचन के कारण। तो यदि आप दूसरों, आपके परिवार में, आपके घर में, आपके चर्च में यदि इस तरह का कोई व्यक्ति है।
सही रीति से प्रभु के वचन का उपयोग कीजिए। चर्च में आपको अवसर मिलता है, प्रभु के वचन को एक्सपोजिशन दीजिए, उस व्यक्ति की तरफ इशारा करके नहीं, उस व्यक्ति के लिए नहीं। प्रभु का वचन सबको जानना जरूरी है। बाइबल एक्सपोजिशन करते रहिए, कभी ना कभी प्रभु का वचन उसके कठोर हृदय को तोड़ देगा, उसके कठोर हृदय को पिघाल देगा और वो प्रभु के पास आएगा। भजन 119 का 105 यहाँ सबको याद होगा, नहीं है तो याद होना चाहिए। और माँ-बाप इत-, यहाँ जितने हैं उनको, उनसे मेरा अनुरो-, अनुरोध है, मेरे प्रिय पिता, मेरी प्रिय माँ, अपने बच्चों को बचपन से ही ये पद जरूर याद करवा दें, जहाँ हम देखते हैं तेरा वचन, आपका वचन। सही रीति से मैं हिंदी बाइबल कोट कर रहा था, लेकिन करेक्ट ट्रांसलेशन, आपका वचन मेरे पैर के लिए दीपक और मेरे पथ के लिए प्रकाश है। अपने बच्चों को सिखा दीजिए। मुझे और आपको ये बात समझ लेनी चाहिए कि इस संसार में जब सब और अंधेरा ही अंधेरा है, जीवन में सही दिशा मिलनी है तो प्रभु के वचन से ही मिल सकती है। इसलिए यहाँ लिखा हुआ है कि आपका वचन मेरे पैर के लिए दीपक और मेरे रास्ते के लिए प्रकाश है। आज से लगभग 2600 साल पहले एक युवा जो प्रभु के वचन से बहुत अच्छी तरह से परिचित था, उसने और तीन साथियों ने यह निर्णय लिया कि वहां पर्शिया में राजा के द्वारा जो नियुक्त भोजन है वो यहूदियों के लिए वर्जित है। उसने अनुरोध किया, लेकिन बड़े अफसर ने कहा कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है। छोटे अफसर के पास जाकर उसने एक प्रस्ताव रखा। वो इस बात को प्रभु के वचन के आधार पर जानता था कि जब मैं प्रभु के वचन के अनुसार सही चॉइस करूँगा तो बाकी फिर मेरी जिम्मेदारी नहीं है। मुझे बचाना हो तो वो प्रभु की जिम्मेदारी है, मुझे ना बचाना हो ये प्रभु की जिम्मेदारी है। आप पूछेंगे जॉनसन ब्रदर ये किस आधार पर कह रहे हैं? प्रभु के वचन के आधार पर कह रहा हूँ, क्योंकि उसी घटना में थोड़ा आगे जब हम जाते हैं तो दानियल के तीन मित्रों को जब भयानक अग्नि के सामने खड़ा किया गया और राजाधिराज ने कहा कि शद्रक, मेशक, अबेदनगो, दुनिया का कौन सा ईश्वर है जो तुमको मेरे हाथ से और इस अग्नि से बचा सकता है? तब उन्होंने जो जवाब दिया था वो जवाब हम ऊपर ऊपर से पढ़ के छोड़ देते हैं, निकाल देते हैं। उनका जवाब था, हे महाराजाधिराज, हम एक ऐसे परमेश्वर की, आज जरा जाके दानियल पढ़ के देख लें, हे राजाधिराज, हम एक ऐसे जीवित ईश्वर की सेवा करते हैं जो हमको इस अग्नि से बचा सकता है, लेकिन यदि नहीं बचाएँ, मतलब आज के दिन हमको नहीं बचाएँ तो भी हम उस मूर्ति की आराधना नहीं करेंगे। तो दानियल भी इस बात को जानता था क्योंकि ये चारों बहुत क्लोज फ्रेंड्स थे। हो सकता है प्रभु दस दिन शाक भाजी खाने के बाद उनको स्वास्थ्य दे, हो सकता है ना दे, ना दे तो फिर ये प्रभु की इच्छा है समझ के वो जो पर्शियंस है उनका अशुद्ध खाना खा लेंगे। लेकिन जिस प्रभु ने आज्ञा दी है उस प्रभु की आज्ञा मानने के कारण यदि प्रभु चाहते हैं कि हम शुद्ध जीवन बिताएँ तो प्रभु छुटकारा देंगे। तो जब परमेश्वर का वचन कहता है कि आपका वचन मेरे पैर के लिए दीपक और मेरे पथ के लिए उजियाला है, तो प्रभु के वचन में ही इसके बहुत सारे उदाहरण हमको मिलते हैं जहाँ पर लोगों ने प्रभु के वचन के आधार पर व्यवहार किया और प्रभु ने उनको उत्तर दिया। तो आज मैं और आप एक ऐसे संसार में जी रहे हैं जहाँ हर व्यक्ति बुराई की ओर अग्रसर है। इनफैक्ट प्रभु के वचन में हम देखते हैं उन्होंने मेरे पैर के लिए जाल बिछाया है, उन्होंने मेरे पैर के लिए फंदा तैयार किया है जिसमें मैं फंस जाऊँ। तो वे लोग जाल बिछा रहे हैं, वे लोग मेरे आप के लिए फंदा तैयार कर रहे हैं, ये जानना है तो उसके लिए पहले प्रभु का वचन जो हमारे पैर के लिए दीपक और हमारे पथ के लिए उजियाला है उस पर ध्यान देना होगा। तो जब मैं प्रभु के वचन के लिए जो विशेषण यूज किए गए हैं या जो तुलना यूज की गई है उसको महज सैद्धांतिक तरीके से आपके सामने एक लिस्ट के रूप में रखकर भाग जाने के बदले जो बताता जा रहा हूँ उसके जितने उदाहरण याद आ रहे हैं वे भी बताते जाना चाहता हूँ, जिससे कि प्रभु के वचन का अध्ययन महज एक सैद्धांतिक अध्ययन ना हो, बल्कि उसके जो व्यावहारिक या प्रैक्टिकल जो साइड है उसको भी हम देखते चल सके। पहला पतरस दूसरे अध्याय के दूसरे, दूसरे पद में हम देखते हैं, पहला पतरस दूसरे अध्याय के दूसरे पद में हम देखते हैं कि उद्धार के लिए, अपने जीवन में विकास करने के लिए प्रभु का वचन जो दूध है उसका पान करो। इसका क्या मतलब है? मुझे और आपको अपने आत्मिक जीवन में विकास की जरूरत है।
प्रभु का वचन प्रभु के वचन की तुलना दूध से इसलिए करता है कि जिसको आत्मिक जीवन मिला है वो विकास उसे यदि करना है तो उसे आत्मिक भोजन करना होगा। और जिस तरह से एक शिशु को पहले दूध दिया जाता है और बाद में अन्न दिया जाता है, उसी तरह से मैं और आप जब प्रभु को ग्रहण कर लेते हैं, नया जीवन पा लेते हैं, तो उसके बाद पहले हमें प्रभु के वचन की दूध की जरूरत है, उसके बाद प्रभु के वचन में जो ठोस भोजन है उसकी जरूरत पड़ती है। तो जब प्रभु का वचन प्रभु के वचन की तुलना दूध से करता है तो हम इस बात को अच्छी तरह से समझ लें कि प्रभु का वचन हमारे लिए बहुत सारी चीजें हैं। वो ना केवल हमको रास्ता दिखाने वाला दीपक है, बल्कि शरीर को, आत्मिक शरीर को, आत्मिक जीवन को पुष्टि देने वाला भोजन है। और भोजन के बारे में भी प्रभु के वचन में यहाँ पर उस भोजन की चर्चा की गई है जो शिशुओं को दिया जाता है। इस कारण की जब एक व्यक्ति प्रभु यीशु को मुक्तिदाता के रूप में ग्रहण करता है, तब वो आत्मिक जीवन में शिशु है। शैशव अवस्था से उसको बढ़ते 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 आत्मिक जीवन में मेच्योर हो जाना चाहिए या प्रौढ़ हो जाना चाहिए। या एक और शब्द परमेश्वर के वचन में हिंदी में आया है, सयाना। तो प्रभु के वचन में ये लिखा हुआ है कि अन्न सयानों के लिए है। तो हमको अपने आत्मिक जीवन में दूध से लेकर ठोस अन्न तक खाना जरूरी है। हम किस स्टेज पर हैं ये हम में से हर एक को समझना जरूरी है और उस स्टेज के अनुसार प्रभु के वचन का उपयोग करके डेवलप करना जरूरी है। प्रभु के वचन से एक पद और मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, उसके बाद फिर मैं हिंदी में पढ़ना शुरू करूंगा पदों को। अभी तक जल्दी जल्दी कवर कर रहा हूं। इफिसियों की पत्री पांचवें अध्याय के छब्बीसवें वचन में, इफिसियों पांच के छब्बीस में प्रभु के वचन के बारे में कहा गया है कि वो निर्मल जल है। आपको मालूम है क्या, इस कोविड के सीजन में जब इन्फेक्शन सब जगह फैल रहा है, तब बार-बार ये इंस्ट्रक्शन क्यों दिया जा रहा है कि हाथों को धोएं? इसलिए कि सिर्फ स्प्रे करना पर्याप्त नहीं है। ज्यादातर स्प्रे सिर्फ अट्ठानवे प्रतिशत कीटाणुओं को नाश करते हैं। यदि आप जो स्प्रे घर लाते हैं उस पे यदि लिखा है कि अट्ठानवे प्रतिशत को वो डिस्ट्रॉय करता है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ दो प्रतिशत कीटाणु बचेंगे। उसका मतलब ये है ज्यादा से ज्यादा अट्ठानवे परसेंट। इसलिए सरकार बार-बार लोगों को हिदायत दे रही है, बार-बार हाथ धोएं।
बीमारियों और अशुद्धियों से बचने के लिए सर्वोत्तम उदाहरण, सर्वोत्तम दवा है पानी से हाथ धोना। इसी तरह से आत्मिक जीवन में हर तरह की अशुद्धि से बचे रहने के लिए उसका सर्वोत्तम तरीका यह है कि हम प्रभु के वचन के जल से अपने आप को धोकर शुद्ध करें। तो प्रभु के वचन में, प्रभु के वचन के बारे में ही जल शब्द का जो प्रयोग हुआ है, उसको समझकर उस जल से अपने जीवन को नियमित रूप से धोना जरूरी है। और ये धोना हम कैसे करते हैं? जब हम नियमित रूप से प्रभु के वचन का पाठ करते हैं, रोज प्रभु के वचन की स्टडी और पवित्र आत्मा से जो प्रकाश मिलता है उसको डायरी में नोट करना, और उसके बाद दिन भर हम जो भी काम वगैरह करते हैं उस समय उस दिन हमने जो पढ़ा था उस पर ध्यान और मनन जब हम इस तरह से करते हैं तो प्रभु का वचन जो निर्मल जल है वो अपने आप हमको साफ करता है। साफ नहीं करेंगे तो क्या होगा? साफ नहीं करेंगे तो परिणाम ये होगा कि हम जहां भी जाएंगे वहां हमारे शरीर से दुर्गंध आएगा। आज से लगभग तीस साल पहले एक बहुत दिलचस्प घटना हुई। काउंसलिंग की ट्रेनिंग के लिए मुझे स्कॉलरशिप देकर अमेरिका की एक ब्रदरन एकेडमी मुझे अमेरिका ले गई। एक साल की ट्रेनिंग थी, लेकिन मैं छह महीने के बाद वापस आ गया। मेरे बच्चे छोटे थे और वो मुझसे अलगाव टॉलरेट नहीं कर पाते थे। मैं भी विदेश में रहकर उसकी मोह माया में फंसना नहीं चाहता था, क्योंकि छह महीने की ट्रेनिंग के बाद मेरे गुरुदेव, अमेरिकन गुरुदेव ने कहा कि तुम यहीं रह जाओ, तो अपन गुरु शिष्य मिलके बहुत बड़ा तीर मार लेंगे। तभी मुझे लगा कि और ज्यादा रहे तो अपन यहीं गुलाम हो जाएंगे, तो मैं भाग आया। लेकिन जब मैं अमेरिका में था, उस अमेरिकी ब्रदरन चर्च में जाता था, तो मैंने एक बात नोट किया, मेरा बहुत उन्होंने स्वागत किया। सभी पुरुषों ने आकर मुझे आलिंगन और चुंबन दिया, और मैं जब बाइबल क्लास लेता था उसके बाद वो फिर से आकर आलिंगन और चुंबन देते थे कि इस तरह से एक्सपोसिटरी स्टडी सुनने का अवसर मिला, उसके लिए हम खुश हैं। लेकिन हर बार एक बात मैंने नोट की कि ज्यादातर लोगों के मुंह से दुर्गंध आती है।
मैं बड़ा हैरान हो गया कि अमेरिका जो दुनिया के सबसे साफ देशों में माना जाता है, क्यों ऐसा है? नोट करने पर पता चला कि कुल्ला करने की आदत उन लोगों में नहीं है। भारतीय व्यक्ति कितना भी कम पढ़ा लिखा हो, खाना खाने से पहले वो कुल्ला जरूर कर लेता है। और कई लोगों को मैंने देखा है, इवन मजदूर लोगों को, जो खाना खाने से पहले हाथ धोने के साथ साथ कुल्ला करते हैं, खाना खाते हैं फिर कुल्ला करते हैं। तो मैं अपने गुरुदेव के ही घर रहता था। हर दिन खाना खाने के बाद मैं दौड़ के जो वॉश बेसिन है उसके पास जाता था। चार पांच दिन के बाद उनकी जो बड़ी बेटी है उन्होंने मुझसे पूछा, डॉक्टर फिलिप एक प्रश्न है। मैंने कहा बोलो क्या प्रश्न है? हर दिन खाना खाने के बाद आप दौड़ के वॉश बेसिन की ओर जाते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? तो मैंने कहा कि पानी को मुंह में इंग्लिश में कुल्ले के लिए कोई शब्द नहीं, ये मैं आपको बता दूं। गार्गलिंग का मतलब कुल्ला नहीं होता है, गार्गलिंग का मतलब होता है पानी डालकर आ, आ, आ करना। कुल्ले के लिए कोई इक्वलेंट शब्द नहीं है। तो मैंने उनको बताया कि वी मुंह में पानी डाल के हम उसको अच्छी तरह से, आ, उसके लिए इंग्लिश शब्द है squish, we squish it thoroughly and we do it दो तीन बार करते हैं, जिससे कि हमारे मुंह में भोजन के कण ना रहें। ओहो, उसने कहा कि I never, नहीं मालूम था, हम लोग तो ऐसा नहीं करते हैं। तब ये बात कंफर्म हो गई कि ये नालायक लोग दुनिया के सबसे सभ्य देश में या सबसे धनी देश में रहते हैं, लेकिन कुल्ले जैसा जो छोटा काम है वो नहीं करते। पानी जो हमें मुंह से लेकर सारे शरीर को साफ करने के लिए दिया गया है, उसका उपयोग नहीं करते तो दुर्गंध आती है। आत्मिक जीवन में प्रभु का वचन जल है, उस जल का नियमित रूप से हम पान न करें और उस जल से नियमित रूप से अपने आप को साफ न करें तो हमारे आत्मिक जीवन से भी दुर्गंध उठने लगेगा। ये मैं अक्सर बड़े अफसोस के साथ देखता हूं कि कई विश्वासियों की गवाही बहुत खराब है। मैंने आज शुरू में बताया था, हम हाउस टू हाउस मिनिस्ट्री के लिए जाते हैं। अक्सर जब हम जाते हैं तो जानकार लोग पूछ ही लेते हैं कि भैया किस चर्च के हो, तो बताने में बड़ी हिचक होती है। जब बताते हैं कि ब्रदरन है तो तुरंत उनका जवाब होता है कि अरे भैया फिर ये किताब तुम ही रख लो, क्योंकि मन फिराव की जरूरत तुम्हारे लोगों को हमसे ज्यादा है। यह है गवाही।
हम उस शुद्ध जल से यदि शुद्ध जल का पान न करें, उससे अपनी साफ सफाई ना करें, तो क्रमशः हमारे अंदर छुपा हुआ जो पाप स्वभाव है, जिसके बारे में रोमियो की पत्री सातवें अध्याय में कहा गया है, वो पाप स्वभाव हम पर ऐसा हावी हो जाता है कि जाने अनजाने हम पाप में फंस जाते हैं। और एक बार एक विश्वासी पाप में फंस जाता है तो दुर्गंध और ज्यादा होता है। ये बात मैं मैं बता दूं, यदि फटेहाल चिथड़े में एक आदमी आपके घर आता है और यदि उसके शरीर से दुर्गंध आता है, आपको ताजुब नहीं होगा। लेकिन मान लीजिए कि शादी है, उसमें बन ठन के दुल्हा आया है और बन ठन के बड़ी टीम टाम के साथ दुल्हन आई है। शादी के बाद कई जगह लोग जाके चुंबन करते हैं, चुंबन के लिए गए और आपकी नाक बदबू से फट जाए तो आपको क्या लगेगा? क्यों? भिखारी के बदन में जो बदबू आ रही है उससे आपको परेशानी नहीं होती है। यहाँ ब्राइड और ग्रूम के बदन से परेशान बदबू आती है तो परेशानी होती है। क्यों? इसलिए कि जिस व्यक्ति को शुद्ध और पवित्र रहना चाहिए, जब उसके जीवन में अशुद्धता आती है तो उसका असर दूसरों पर बहुत अधिक होता है। और इस कारण प्रभु का वचन की तुलना प्रभु के वचन में ही जब शुद्ध निर्मल जल से की गई है, तो हम इस बात को याद रखें, नियमित रूप से उस निर्मल जल का पालन करें, जिससे कि हमारे आत्मिक रीति से आत्मिक जीवन में हमारे सारे आंतरिक अवयव शुद्ध रहें, दुर्गंध उसमें से हट जाए और बाह्य रूप से भी हम प्रभु का जो सुगंध है वो अपने जीवन के द्वारा दूसरों तक पहुंचा सके। इससे संबंधित एक और पद है जहां पर प्रभु के वचन की तुलना एक और चीज से की गई है। पहले हम उसको देखेंगे और फिर देखेंगे कि इसके साथ संबंध कैसे है। इब्रानियों की पत्री चार बारह में प्रभु के वचन की तुलना दो धारी तलवार से की गई है। इब्रानियों चार बारह। इब्रानियों चार बारह में हम देखते हैं, क्योंकि परमेश्वर का वचन जीवित, प्रबल और हरेक दोधारी तलवार से भी धारदार है। जीव, आत्मा, जीव आत्मा को और गांठ गांठ और गूदे गूदे को अलग करके वार पार छेदता है, मन की भावनाओं और विचारों को जांचता है। प्रभु का वचन ना केवल निर्मल जल है, प्रभु के वचन की तुलना दो धारी तलवार से की गई है। अपन हिंदुस्तानी लोग तलवारों के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। आज भी ऐसे बहुत सारे पुराने जमाने के परिवार है जिनके लिविंग रूम में दो तलवारें यो क्रॉस करके रखी रहती हैं। लेकिन हिंदुस्तानी लोग जनरली एक तरफ धार वाली तलवार का उपयोग करते थे, जबकि दुनिया में जो सबसे शक्तिशाली सेना थी, जिसने लगभग सारी दुनिया को अपने नियंत्रण में ले लिया था, वो थी रोमी सेना। और रोमी लोग दो धारी तलवार का उपयोग करते थे। इधर भी काटो तो कटे, उधर भी काटो तो कटे। और दोधारी तलवार की एक और विशेषता थी, दोधारी तलवार हमेशा नुकीली होती थी। मतलब इधर काटो तो कट जाए, उधर काटो तो कट जाए, और आगे को जो है घोंप दो तो वो छेद कर जाए। इस तरह के सर्वोन्नत सर्वोत्तम तलवार से प्रभु के वचन की तुलना इसलिए की गई है कि मेरे और आपके अंदर जो अशुद्धियाँ हैं उनको अलग, प्रभु का वचन उनको अलग करता है। देखिए, इस पद के आखिर में हम देखते हैं जीव और आत्मा को गांठ गांठ, मतलब जो एक दूसरे से जुड़ा हुआ है उसको गूदे गूदे को अलग करके वार पार छेदता है। कई बार कुछ चीजें एक दूसरे से इतनी अधिक जुड़ी होती हैं कि किसी शार्प चीज से उसको छेदना जरूरी होता है। मन की भावना और विचारों को, मनुष्य के मन में जो भावनाएँ और जो विचार हैं उनमें अच्छे विचार और बुरे विचार इस तरह से एक दूसरे के साथ जुड़े हुए रहते हैं कि अपवित्र क्या है, पवित्र क्या है, इसको अलग करना कई बार मुश्किल हो जाता है। विशेषकर वो व्यक्ति जो प्रभु के वचन में ध्यान नहीं करता है और जो प्रभु के वचन के अनुसार सोचना नहीं जानता है, उस व्यक्ति के जो मन की भावनाएँ और विचार हैं उसमें शुद्ध और अशुद्ध एक दूसरे से ऐसे जुड़े रहते हैं कि उनको अलग करना मनुष्य के लिए असंभव है। आटे में नमक मिलाकर जब आटा आप गूंद देते हैं, तब उसके बाद नमक अलग नहीं कर सकते, क्योंकि उन दोनों का विलय एक दूसरे में इस तरह से हो गया है कि आप किसी तरह से अलग नहीं कर सकते। इसी तरह से मैं और आप जो इस संसार में रहते हैं, संसार का जो विस्डम है, संसार की जो बुद्धि है, संसार का जो नीति वचन है, उसको सुन सुनकर कई बार हमारा दिमाग इतना खराब हो जाता है। मैं विश्वासियों की बात कर रहा हूँ, हमारा दिमाग इतना खराब हो जाता है कि हमारे मन में अच्छी और और बुरी भावनाएँ एक दूसरे के साथ आटे और नमक के समान गुंथ जाती है। परिणाम यह है कि वो नमक आप किसी तरह से अलग नहीं कर सकते। उसी तरह से अच्छी और बुरी जो भावनाएँ हैं, जो विचार हैं, वो इस तरह से हमारे मन में आपस में गुथ जाते हैं कि हम उनको अलग नहीं कर पाते। और हम इस बात को जानते हैं मेरे प्रिय भाई और बहनों, जब अच्छा और बुरा इन दोनों का मिलन होता है तो परिणाम कभी अच्छा नहीं होता, परिणाम हमेशा बुरा होता है। पानी जो कि कपड़ों को साफ करता है, स्याही जो कि कपड़ों को स्याह कर देता है, इन दोनों को मिक्स करके आप कपड़ा धो देंगे तो कपड़ा साफ नहीं होगा, कपड़ा डाई हो जाएगा। इसी तरह से मेरे आपके जीवन में जब हम इस संसार में रहते हैं तो सांसारिक जो सोच है, सांसारिक जो समझ है, वो हमारी समझ के साथ ऐसा मिल जाता है कि मन की भावना और विचारों को जांच कर आर पार छेद करके अलग करना जरूरी है। मनुष्य नहीं कर सकता है, सिर्फ परमेश्वर का वचन कर सकता है। इसलिए परमेश्वर के वचन को दोधारी तलवार कहा गया है। आज से बहुत साल पहले की बात है, मैं ग्वालियर में था। एक भाई एक दिन चर्च आए, पूछा तो पता चला कि फूड इंस्पेक्टर हैं। फूड इंस्पेक्टर के मारे दुकानों के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, उनकी नानी मरती है, इतना पावरफुल पोजीशन होता है। उन्होंने आके मुझसे कुछ गॉस्पेल और ट्रैक्ट वगैरह की मांग की, तो मैंने कहा कि अच्छा आप काम पे निकलते हैं तो गॉस्पेल और ट्रैक्ट भी बांटते हैं। तो उन्होंने कहा ब्रदर मैं गॉस्पेल और ट्रैक्ट बांटता हूँ, इतना ही नहीं मैं एक काम और करता हूँ, मैं अपने साथ एक थैलिया लेके चलता हूँ और किसी भी दुकान में जाता हूँ तो पहले ये थैलियाँ उनके सामने रख देता हूँ, बोलता हूँ मैं नौकरी के साथ साथ प्रभु की सेवा भी करता हूँ, इसलिए जितनी तुम्हारी श्रद्धा है इस थैलिया में डाल देना। एक बात बताइए, फ़ूड इंस्पेक्टर जब जो आपकी दुकान बंद करवा सकता है, एक सिग्नेचर के द्वारा जो आपकी दुकान बंद करवा सकता है, वो एक थैला लेके आपके दुकान में आया है, आते ही वो थैला आपके सामने पटक देता और कहता है कि तुम्हारी जितनी श्रद्धा हो इसमें डाल देना। तो ये क्या है? मैंने पूछा उस पैसे का आप क्या करते हैं? प्रभु की सेवा में उसका उपयोग करता हूँ। वे भाई ग्वालियर में कई महीने थे, प्रभु की सेवा में एक कौड़ी भी देते हुए नहीं देखा। मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ, एक फ़ूड इंस्पेक्टर जिसके कारण लोग थर्राते हैं, वो जब एक थैला ले जाके डाल देता है, वो क्या कर रहा है? वो उनको डरा कर घूस ले रहा है प्रभु के नाम से और सबको कह रहा है मैं प्रभु की सेवा के लिए पैसा ले रहा हूँ। सेवा हो रही है अपने आप की। इस तरह की फिलॉसफीज हमारे जीवन में कैसे आ जाती हैं? दुनिया भर की चालाकी, दुनिया भर का छल बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जब हम देखते रहते हैं तो उसका असर हमारे मन पर होता है। परिणाम यह है कि हमारे मन में जो अच्छी चीजें हैं और जो बुरी चीजें हैं वो आपस में इस तरह से मिल जाती हैं कि बुरे को हम अच्छे के रूप में प्रस्तुत करते हैं और हमारा ध्यान ही नहीं जा रहा है कि हम जिसको अच्छा समझ रहे हैं वो बुरा है। फाइनली उस भाई से मुझे कहना पड़ा कि मैं गॉस्पेल और ट्रैक्ट अब आपको नहीं दे पाऊँगा, इसलिए कि आप फूड इंस्पेक्टर होने का जो दबाव है उसके आधार पर लोगों को लूट रहे हैं, उनसे घूस ले रहे हैं। आप बड़ी लंबी चौड़ी हाँकते हैं कि मैं प्रभु की सेवा कर रहा हूँ, सेवा वेवा कुछ नहीं है, यहाँ आप प्रभु के नाम पर मेवा खा रहे हैं। वो बहुत दुखी हो गए, लेकिन उन्होंने अपने आदत को नहीं बदला। उन्होंने कहा कि ब्रदर आप नहीं तो कहीं और से ट्रैक्ट मिल जाएगा, और ट्रैक्ट नहीं मिला तो अभी प्रभु के नाम से कमाई तो होती रहेगी। ये उदाहरण मैंने आपके सामने इसलिए रखा है कि लगभग सभी पेशों में भलाई और बुराई एक दूसरे के साथ कंबाइन होने की संभावना बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है। एक विश्वासी के जीवन में ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए उस विश्वासी के मन की भावना और विचारों को जान, जांचना ज़रूरी है। लेकिन पाप से भरे हुए मैं और आप नहीं जांच सकते, इसलिए प्रभु ने अपना वचन रखा है और जब हम उस वचन का पाठ करते हैं तो वो जीवित और प्रबल सर्वोत्तम दोधारी तलवार से ज़्यादा शार्प वो छेद कर बुराई और भलाई को अलग करके हमको दिखाता है। उसका परिणाम क्या होता है? उसका परिणाम यह होता है, परमेश्वर के वचन के जल की हमें ज़रूरत है, इस बात को हम समझेंगे और परमेश्वर के वचन के जल के द्वारा हम अपने आप को धोएँगे। तो आज यहाँ जितने भाई बहन आए हुए हैं, उन सबसे मेरा अनुरोध है कि प्रभु के वचन का हम जो अध्ययन कर रहे हैं, ये सिर्फ़ एक सैद्धांतिक अध्ययन ना रहे। ये एक ऐसा अध्ययन हो जो मेरे जीवन में रूपांतर लाए, आपके जीवन में रूपांतर लाए। इसलिए मैं व्यावहारिक जीवन से ये सारे उदाहरण दे रहा हूँ। और आज आगे बढ़ने से पहले, अगले पॉइंट में जाने से पहले मेरा एक अनुरोध है। हम में से बहुत सारे लोगों को <coughs> कोविड रोग लग गया है। कोविड अलग चीज़ है, कोविड रोग अलग चीज़ है। कोविड रोग एक बला है। हम में से सभी लोग हफ़्ते में एक से अधिक जूम Bible Study अटेंड करते हैं। और जब हम जूम Bible Study अटेंड करते हैं तो कोई ना कोई सज्जन, प्रभु का दास जो पद बोलता जाता है, उस पद को पूरा का पूरा कॉपी करके वहाँ डाल देते हैं। तो इसलिए यदि आप मोबाइल लेके बैठे हैं या कंप्यूटर पर बैठे हैं तो बाइबल खोलने की ज़रूरत नहीं, पूरा का पूरा पद आपके सामने रखा जा रहा है। इसलिए मैंने आरंभ में ही अनुरोध किया था कि सिर्फ़ रेफरेंस दिए जाएँ, पूरे पद यहाँ पर ना दिया जाए। कोविड रोग एक बहुत बड़ी बला है, जब हम बिना बाइबल के Bible Study के लिए कैमरा के सामने बैठ जाते हैं। बिना डायरी के, बाइबल नहीं लाए तो डायरी लाएँगे क्या? और डायरी नहीं लाए तो पेन लाएँगे क्या? तो आज उस दोधारी तलवार के द्वारा आर पार छेदने के लिए, छेदे जाने के लिए, परमेश्वर के वचन के शुद्ध जल से धोए जाने के लिए, और परमेश्वर के वचन, परमेश्वर का वचन मेरे और आपके जीवन में उजियाला हो, रोशनी हो उसके लिए मेरा अनुरोध है कि कोविड रोग से बचें, बाइबल लेकर आएँ, डायरी लेकर आएँ, पेन लेकर आएँ और पवित्र आत्मा आपको जो प्रकाश देते हैं उस प्रकाश को नोट कर लें। और वो प्रकाश जो आप नोट करते हैं, जब आप कंटिन्यूअली उसको नोट करते चले जाएँगे तो आपके पास प्रभु के वचन से हर विषय में काफी कलेक्शन हो जाएगा। हर अवसर पर बोलने के लिए प्रभु पवित्र आत्मा द्वारा दिया गया प्रकाश बिना भूले आपने डायरी में नोट कर लिया है। उस प्रकाश का उपयोग करके जब आप प्रभु के वचन का अध्ययन मंडली में प्रस्तुत करेंगे, बाइबल क्लासेस में प्रस्तुत करेंगे, कैंप्स एंड कॉन्फ्रेंसेस में प्रस्तुत करेंगे, जूम पर प्रस्तुत करेंगे और लेखों के द्वारा प्रस्तुत करेंगे, तो प्रभु का वो वचन हथौड़े के समान लोगों के कठोर दिलों को तोड़ देगा, अग्नि के समान उनके दिलों को पिघाल देगा। उनके जीवन में पाप है तो वो बदल जाएँगे, उद्धार नहीं पाया, कठोर दिल है तो प्रभु उनके दिल में कार्य करेंगे। तो इस कारण क्लोजिंग में मैं फिर से अनुरोध करना चाहता हूं कि प्रभु के वचन के प्रति जो समर्पण होना चाहिए, सिर्फ सैद्धांतिक अध्ययन तक सीमित नहीं रहना चाहिए, व्यावहारिक जीवन में आना चाहिए। इस कारण यदि कोविड रोग से पीड़ित कोई भाई या बहन आज यहाँ उपस्थित हो, दया करके अगले हफ्ते आए तो अपने साथ प्रभु का वचन लेकर आए, डायरी लेकर आए, पेन लेकर आए और प्रभु के वचन से आपको जो प्रकाश मिलता है, पवित्र आत्मा का प्रकाश मिलता है, उसको नोट करते चले जाएं। पवित्र आत्मा के प्रकाश के बारे में हम डिटेल में बाद में देखेंगे। नोट करते चले जाएं, क्रमशः आपके पास इतनी सामग्री हो जाएगी कि आप जीवन भर उसका उपयोग नहीं कर सकेंगे। और उस सामग्री का उपयोग जब आप अपनी टीचिंग मिनिस्ट्री में, अपनी काउंसलिंग में करेंगे तो लोगों के जीवन में रूपांतर होगा। इन बातों को समझने के लिए और अपने जीवन में व्यवहार में लाने के लिए प्रभु हम में से हर व्यक्ति की मदद करे। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।